नमस्कार दोस्तों, आज मेरे चैनल पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ स्वामी विवेकानंद जी के ऊपर, मतलब उनके लिए या फिर उनके ऊपर स्लोगन्स, जो कि आपको ऐसे लिखने में, जो कि अभी कंपटीशन हो रहा है बहुत बड़ा, उसमें आपको काम आ सकते हैं ये स्लोगन्स। ये स्लोगन्स मैंने खुद बनाए हैं, ये आप यूज़ कर सकते हैं या फिर इससे रिलेटेड आप अपने मन से भी बना सकते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। मैं ऐसे ही आप लोगों को स्लोगन्स, ऐसे स्पीच की वीडियोस आपके लिए लाती रहती हूँ। और आप लोगों को किसी दूसरे टॉपिक पे स्लोगन या फिर ऐसे या स्पीच चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। मैं आपके लिए ज़रूर कोशिश करूँगी कि मैं उस सब्जेक्ट पे या उस टॉपिक पे जो भी आप कह, मतलब आपने मुझे बोला हो, आपकी मदद कर सकूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला स्लोगन, एक संन्यासी ऐसा आया, एक संन्यासी ऐसा आया, जीवन का जिसने पाठ पढ़ाया, जीवन का जिसने पाठ पढ़ाया, विश्व भ्रमण करते करते भारत का उसने मान बढ़ाया। ये स्वामी विवेकानंद जी के बारे में है। दूसरा स्लोगन, धर्म का वह सच्चा अनुयायी, धर्म का वह सच्चा अनुयायी, वेदों का वह सच्चा ज्ञानी, अगर करें उनका अनुकरण, होंगे सच्चे अपने कर्म। नेक्स्ट, हिमालय की कठिन कंदराओं से, हिमालय की कठिन कंदराओं से जिसका नाथा मन घबराया, है महान वो व्यक्ति जिसने अपना नाम विवेकानंद बताया। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि विवेकानंद जी को हिमालय बहुत पसंद था। वो ऐसी ऐसी गुफाओं और ऐसी ऐसी जगहों पे पहुंच जाते थे जहां नॉर्मल, मतलब एक साधारण इंसान का पहुंचना बहुत ही मुश्किल था। उन्होंने अपने जीवन में बहुत ही संघर्ष किया है और हमें बहुत कुछ सिखाया है। तो उसी के, उसी से रिलेटेड मैंने ये लिखा है। नमन उस वेद पुरुष को अपना, नमन उस वेद पुरुष को अपना, धर्म का जिसने पाठ पढ़ाया, भूले बिसरे लोगों को भी जीने की जिसने राह दिखाया। मतलब जो उस, मतलब लोग भूल गए थे, धर्म को भूल गए थे, अपने हम दूसरी पाश्चात्य संस्कृति की तरफ बढ़ रहे थे और बहुत सारी चीज़ें थी जिसको देखकर वो, वो ऐसा, मतलब उन्होंने धर्म का लोगों को ज्ञान कराया कि कैसे हमें धर्म का, धर्म की स्थापना करनी है, अपने धर्म को नहीं भूलना है। उन्होंने ये सब कुछ हमें ज्ञान दिया। तो दोस्तों, इसी के साथ मेरे ये कोटेशन ख़त्म होते हैं। अगर आप लोगों को ये कोटेशन अच्छे लगे हों, आपको यूज़फुल लगे हों, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you friends, thank you for watching my video.